जय श्री राम दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे हनुमान जी के बारह नामों का चमत्कार और उस बारह नाम का हम आपको आज बताने वाले हैं, जिससे आप सुमरन करने से, जपने से, निरंतर पाठ करने से आपके आने वाले हर एक विपदाओं का, हर एक संकट का समाधान होगा दोस्तों। बारह नाम दोस्तों, ये बारह नाम आप भोर में सुबह अगर आप इस बारह नाम का जाप करेंगे, ज़्यादा नहीं दोस्तों, बारह नाम का एक माला अगर आप कर सकते हैं तो भी इसका आपको फ़ायदा होगा। अगर आपके पास समय नहीं है तो बारह नामों को बारह बार ही सिर्फ जाप करें, परंतु याद रखें दोस्तों, एक चमेली का दीप जलाकर ही आप इसका जाप करें तो इसका फल जल्द ही प्राप्त होगा दोस्तों। बारह नाम हनुमान जी का आपको मैं बताने वाला हूँ, आप इसे ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। हनुमान अंजनी सुत वायुपुत्र महाबलय श्री राममेष्ठ फाल्गुन सखा पिगाक्ष अमित विक्रम उद्धति क्रमणस्व सीता शोक विनाशक लक्ष्मण प्राणदाता छह दस ग्रीवदप। तो दोस्तों, ये हनुमान जी के बारह नाम, इसे निरंतर जाप करने से, पाठ करने से आपके होने वाले फ़ायदे हम आपको बता चुके हैं दोस्तों। परंतु दोस्तों, एक छोटी सी आपको मैं बताना चाहता हूँ बात कि इस बारह नाम का आप निरंतर अगर जाप कर रहे हैं तो हनुमान जी की छवि आपके अंदर समाहित होने लगेगी और धीरे-धीरे उनकी कृपा अत्यंत तेज़ी से बढ़ने लगेगा दोस्तों। लेकिन इससे आपको सावधान होना है दोस्तों कि आपके अंदर क्रोध भयंकर रूप से बढ़ेगा दोस्तों, जिससे आप सहन करना अत्यंत कठिन हो जाएगा। परंतु इस क्रोध को नियंत्रित रखने के लिए आपको सीताराम, श्री सीताराम, श्री सीताराम का जाप करना होगा। अगर आप पाँच मिनट या दो मिनट या तीन मिनट जितना आपके पास समय हो तो सीताराम, श्री सीताराम का अगर आप जाप कर देंगे इस बारह नाम के माले जपने के बाद तो आपका आने वाले क्रोध शांत रूप से शांत हो जाएंगे दोस्तों, और आपके अंदर शक्ति का विचरण होने लगेगा और अद्भुत शक्ति आप अपने अंदर महसूस करेंगे, जिससे आपको आपके स्वास्थ्य में उन्नति और वृद्धि होने लगेगी। बस इतना ही करने से दोस्तों आपको हनुमान जी की कृपा जल्दी से ही जल्द प्राप्त होगा। अगर और भी कुछ आप देखना चाहते हैं इस वीडियो पे, सुनना चाहते हैं दोस्तों, तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, लाइक करें।